Hello guys, welcome back to another game play video. और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं ark survival evolve. And guys ये हमारी ark survival evolve के मोबाइल वर्जन का होने वाला है एपिसोड नंबर सेवन। तो गाइस जैसे कि आपने हमारे पिछले एपिसोड में देखा होगा, जहाँ पे हम अपने बो को रिपेयर करने के लिए गाइस काफ़ी ज़्यादा मेहनत वगैरह कर रहे थे, क्योंकि गाइस वहाँ पे मेरे को अराउंड टू के फाइबर चाहिए था, जो कि गाइस मैं अपने हाथों से तो कलेक्ट कर नहीं सकता। उसको कलेक्ट करने के लिए गाइस मेरे को यहाँ पे सिकल को अनलॉक करना था, जो कि अराउंड लेवल थर्टी में था। तो गाइज़ वो ऑलरेडी मैंने अनलॉक कर लिया एंड अपनी बो को भी गाइज़ मैंने ऑलरेडी रिपेयर कर लिया है। तो गाइज़ आज मैं उस बो का डैमेज दिखाने वाला हूँ, जिस बो के पीछे गाइज़ मैं इतना ज़्यादा पड़ा था। एंड काफ़ी ज़्यादा भाई लोग तो कंफ्यूज हो रहे होंगे कि यार ये एक नया बो बना लेता, उसके पीछे क्यों पड़ा हुआ है। तो गाइज़ उसका आज मैं आपको एक्सपेरिमेंट दिखाने वाला एक काफ़ी ज़्यादा खतरनाक डायनो के ऊपर। वैसे गाइज़ मेरे बेस के पास में एक थ्राइजिनोसोरस था, सो मैंने डिसाइड करा यार उस थ्राइजिनोसोरस को हम किल करने का ट्राई करते हैं। फिर गाइज मैंने डिसाइड करा अगर उस थ्राइजिनोसोरस को मैं मारने का ट्राई करता हूँ, अगर वो मेरे से तेज़ निकला एंड काफ़ी ज़्यादा फास्ट स्पीड रहा तो गाइज मेरा यहाँ पे बचना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल हो जाएगा। सो मेरे को गाइज यहाँ पे एक ब्रोंटोसोरस दिखा, तो क्या बोलते हो गाइज ब्रोंटोसोरस के ऊपर हम ट्राई करें? तो लगता है गाइस चलो सबसे पहले ऐसे करते हैं ना, हम ब्रोंटोसोरस का लेवल चेकआउट करते हैं। एंड लेवल गाइस अगर थर्टी या फिर ट्वेंटी होगा तो इतने गाइस बो में इजीली मर जाएगा, आई मीन एरोज में इजीली मर जाएगा। अगर फिफ्टी या सिक्सटी का हुआ तो गाइस मेरे को काफ़ी ज़्यादा एरोज और चाहिए होंगे। तो चलो गाइस सबसे पहले मैं इसका लेवल चेकआउट करता हूँ कितने लेवल का है। ओके गाइस लेवल थर्टी है, अराउंड थर्टी सिक्स हंड्रेड इसका हेल्थ है। तो चलो गाइस एक बार ही हम इसको मारने का ट्राई करते हैं। वैसे गाइस ये इसको मारना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है, फिर भी यार ट्राई करना तो बनता है। देखते हैं गाइस कि ये जीतता है कि हमारा बो जीतता है। तो बताइए गाइस आपको क्या लगता है कौन सी चीज़ जीतेगी? वैसे गाइस मुझे अपने बो में एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है कि मेरा बो ही जीतेगा। तो गाइस जब तक आप comment सेक्शन में बताओ कि कौन जीतता है। वैसे गाइस हम अपना इंट्रो को कंप्लीट कर लेते हैं। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारी इस वीडियो में नया है एंड जिसने भी गाइस अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ गाइस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। एंड गाइस आज की वीडियो में हम लाइक का एम रखते हैं अराउंड 250। आई होप गाइस आप लोग 250 लाइक्स तो कंप्लीट करा ही दोगे। सो गाइस यहाँ पे मैंने ब्रोंटोसोरस में लिटरली गाइस काफ़ी ज़्यादा एरोज हिट कर लिए है, तभी भी गाइस अभी तक जो है ना ये मेरे ऊपर एग्रो हुआ है। तो मुझे लगा गाइस ये मेरी अब कहानी ख़त्म होने वाली है। तो गाइस मैं इससे थोड़ा सा दूर भागने लगा था, तभी देखा गाइस मैंने ये मेरे से I think काफ़ी ज़्यादा दूर जा रहा है। तो I think guys ये जो है इसका हेल्थ अभी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका होगा, तो मैं इसको अभी ईजिली किल कर सकता हूँ। तो गाइस फटाफट से जितने एरोज मैं इसके ऊपर मार सकता हूँ तो मारने का ट्राई करेंगे। वैसे गाइस अगर ये गलती से किल हो जाए तो इससे गाइस मेरे को काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में मीट एंड प्राइम मीट मिल सकता है। तो ऐसे करते हैं गाइस अगर इससे मेरे को प्राइम मीट मिलेगा तो क्यों ना यार आज हम एक पैटर्नोडॉन टीम करते हैं, ज़्यादा हाई लेवल का पैटर्नोडॉन टीम नहीं करने वाले, क्योंकि गाइस इस एरिया में जो है ना काफ़ी हाई हाई लेवल के पैटर्नोडॉन नहीं मिलते हैं। मेनली गाइस आपको हाई लेवल के पैटर्नोडॉन मिलेंगे स्वयं के एरिया में। तो गाइस आज हम लो लेवल का पैटर्नोडॉन टीम कर लेंगे, उसके बाद देखते हैं गाइस कोई अच्छी जगह में जाके काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का पैटर्नोडॉन टीम करने का। तो देखो गाइस ये जो है ना काफ़ी ज़्यादा दूर भाग चुका है एंड ट्राई करते हैं गाइस मार पाएंगे या नहीं मार पाएंगे। मुझे लग, मुझे तो लगता है गाइस कि मैं हम इसको ना ईजिली किल कर देंगे। ओके यार काफ़ी ज़्यादा दूर जा चुका है। सो फाइनली गाइस यहाँ पे हमारी बो जो थी वो जीत गई है। तो गाइस एक लाइक तो बनता है जो इतनी मेहनत करी हम हमने अपने बो को रिपेयर करने में। वैसे गाइस जो है ना मैंने यहाँ पे कैस्ट्रॉइड का भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा चूतिया काट दिया था, क्योंकि कैस्ट्रॉइड ने गाइस अराउंड सेवन हंड्रेड वुड्स अपने बीवर डैम के अंदर रखे हुए थे। सो आधी तो गाइस मैं चोर के ले गया था, आधी से गाइस मैंने अपना जो बो था वो रिपेयर कर लिया था। सो अभी गाइस आगे बात हम बाद में करेंगे, सबसे पहले मैं इसको ना हार्वेस्ट कर लेता हूँ। तो लेवल ट्वेंटी का था गाइस अराउंड, मेरे को लगता है इससे जो है ना मेरे को काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में फाइबर एंड फाइबर नहीं गाइस हाइड एंड मीट मिल जाएगा। ओके गाइस यहाँ पे मेरे को अराउंड तीन प्राइम मीट मिल चुके हैं। तो ऐसे करते हैं गाइस हम फटाफट से अपने बेस में चलते हैं एंड ट्रैंक्स एरोज बनाएंगे। वैसे गाइस मुझे लगता है यार अभी जो मेरे ट्रैंक्स एरोज है वो अनलॉक नहीं है, तो मैं ऐसे करता हूँ गाइस फटाफट से अपने बेस में चलता हूँ एंड ट्रैंक्स एरोज वगैरह अनलॉक करेंगे एंड कुछ अराउंड सात से आठ ट्रैंक्स एरोज बना लेंगे गाइस। इतने में एक अच्छे लेवल का पैटर्न जो है वो ईजिली अनकॉन्शियस हो जाएगा। ओके गाइज मेरे मैं मेरे पास यहाँ पे फोर्टीन नारकोटिक्स है, तो अराउंड गाइज मैं फोर्टी फोर्टीन ट्रैंक्स एरोज यार इजीली बना लूँगा। पर गाइज यहाँ पे जो मेरा ट्रैंक्स एरोज है ना वो अभी अनलॉक नहीं है, तो मैं फटाफट से चलता हूँ इन गेम्स में। I think guys level twenty में हमारे ट्रैंक्स एरोज भी अनलॉक हो जाते हैं, तो देखते हैं लेवल कितने में है। ओके गाइज लेवल ट्वेंटी वन में। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हमने जो अपने ट्रैंक्स एरोज है वो ऑलरेडी यार अनलॉक कर लिए हैं। तो जितने भी गाइज हम ट्रैंक्स एरोज यहाँ पे बना सकते हैं सारे के सारे गाइज हम ट्रैंक्स एरोज यहाँ पे क्राफ्ट कर लेते हैं। तो फाइनली गाइज कुछ ही दूर जाने के बाद मेरे को यहाँ पे एक पैटर्नोडॉन दिखा, जो कि गाइज अभी जो है काफ़ी कम लेवल का था। तो इसको गाइज टेम करके कोई भी फ़ायदा नहीं, अराउंड या थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव लेवल का हो, जिससे हम एक ही बार में गाइज यहाँ से सीधा रेडवुड तक ट्रैवल कर सकें। सो उसके बाद गाइज वहाँ पे हम करने वाले एक काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का पैटर्नोडॉन टीम। तो गाइज यहाँ पे मेरे को अराउंड पचपन लेवल का मिला था। सो जैसे गाइज मैं इसके ऊपर मीट डाल रहा था ना गाइज इसकी इन्वेंट्री में, तब तक गाइज एक जो है ना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक सीन हुआ। वो सीन क्या हुआ गाइज ये देखो।
यार बिन बुलाए पार्टी में यार बिन बुलाए मेहमान आ जाते हैं, तो उनका स्वागत करना तो बनता ही है ना। तो ये भी गाइज अराउंड पचास लेवल का था। वैसे पेटनाडॉन टेम नहीं हुआ तो गाइज मैं इसको अनकॉन्शियस कर सकता था। मेरे पास गाइज इतने एरोज नहीं थे एंड जितने भी गाइज मेरे पास एरोज थे मैंने सारे के सारे एरोज जो हैं ये रैप्टर के ऊपर डाल दिए। आप तो गाइज ऐसे करते हैं ना, एक दो पैटर्नाडोन हम और देखते हैं, कहीं ना कहीं से तो गाइज पैटर्नाडोन मिल ही जाएगा। तो गाइज काफ़ी ज़्यादा ढूंढने के बाद मेरे को यहाँ पे एक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लेवल का पैटर्नाडोन नहीं मिला। अच्छा तो नहीं बोल सकते गाइज, नॉर्मल लेवल का भी नहीं मिला, पचास साठ सत्तर अस्सी इतना भी कोई मेरे को पैटर्न यहाँ पे नहीं मिला। सो मैं गाइज यहाँ पे थोड़ा बहुत घूमने लगा था एंड यहाँ पे देखो गाइज तीन या चार रैप्टर के झुंड बना के घूम रहे हैं। एंड uh, मैंने डिसाइड करा चलो यार क्यों ना एक रैप्टर ही टेम कर लेते हैं अगर पैटर्न टेम नहीं हो रहा है। पर गाइज यहाँ पे जो है ना मेरी इतनी फटी हुई थी कि मैं गाइज यहाँ पे इस पैटर्न रैप्टर के सामने जाने में गाइज मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी। अगर मैं एक रैप्टर को भी मारता तो दूसरा रैप्टर जो है ना गाइज मेरे को काफ़ी ज़्यादा गंदा मारता। सो मैंने डिसाइड करा यार अब भी इसके तरफ जाके कोई फ़ायदा नहीं है, अगर एक ही रैप्टर जो है ना मेरे ऊपर एग्रो होता है तो मैं इसको मारने का सोच सकता हूँ। अगर झुंड है, झुंड के सामने तो गाइज मैं सोच भी नहीं सकता। आप लोग गाइज कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि यहाँ पे मैं इसको एक को टेम कर सकता था या नहीं कर पाऊँगा। तो तुम्हें क्या लगता है गाइज कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिर गाइज क्या था, मैंने डिसाइड करा थोड़ा सा मैं रोटेट करते हुए जाता हूँ, कोई रैप्टर को अलग से देखूंगा तो उसको अनकॉन्शियस कर लूँगा। वैसे गाइज जो है ना हम कल की वीडियो में अपने के लिए स्पाइक ग्लासेस बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पे गाइज दिक्कत क्या हो रहा है कि गाइस मेरे को कोई भी डायनो वगैरह दिख रहा है, जैसे कि पैरासोरस है, रैप्टर है गाइस काफ़ी ज़्यादा दूर दूर है, तो मैं उनका लेवल चेकआउट नहीं कर पा रहा हूँ। एंड uh, अगर मेरे को रैप्टर एक टेम करना पड़ेगा तो गाइस मेरे को सारे के सारे रैप्टर को अनकॉन्शियस करना पड़ेगा। अगर मेरे में स्पाइक ग्लासेस होंगे तो मैं किसी भी रैप्टर का ना गाइस ईजिली लेवल चेकआउट कर सकता हूँ। तो हम ऐसे करेंगे गाइस, जो नेक्स्ट वीडियो में जो होगा ना अपने के लिए स्पाई ग्लासेस बनाएंगे एंड मैं आपको बताऊंगा कि उस स्पाई ग्लासेस को बनाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए होंगे। सो गाइज मैं यहाँ पे तक आया एंड मेरे को एक भी रैप्टर यहाँ पे दिखा नहीं। ओके, तो वैसे गाइस काफ़ी ज़्यादा ढूंढने के बाद भी मेरे को यहाँ पे एक भी रैप्टर नहीं दिखा। तो उसके बाद गाइस मैं अपने फटाफट से बेस में गया, क्योंकि मेरा फूड लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गया था, तो मैंने फूड वगैरह खाया एंड दोबारा से गाइस यहाँ पे मैं निकल गया था रैप्टर ढूंढने के लिए। पर गाइस रैप्टर तो अपन को मिला नहीं, जो कि सिंगल में हो। एंड यहाँ पे गाइस जो है ना मेरे को टैपिजारा दिखा। सो, मैंने डिसाइड करा यार चलो क्यों ना इस टैपिजारा को हम ट्रैप करने का कोशिश करते हैं, बोला वेपन से। वैसे गाइस जो टैपिजारा है ना वो काफ़ी ज़्यादा शर्मीला होता है, अगर आप उसके सामने चले गए तो देखो गाइस वो किस तरीके से भागता है। तो मैं गाइस उससे काफ़ी ज़्यादा छुप रहा था यहाँ पे कि यार एटलीस्ट टैपिजारा जो है ना मेरे को देखे ना। तो यहाँ पे देखो गाइस इसने मेरे को देखा एंड सीधा गाइस यहाँ पे सब भागेगा।
तो यही है गाइज टैपिजारो को टेम करने में लिटरली काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होता है। एंड यहाँ पे से तो गाइज वो मेरे से भाग चुका है, तो चलो कोई नहीं गाइज, वो तो चलता रहेगा। आने वाले टाइम पे इसको भी हम टेम करेंगे। अभी तो भाग रहा है, कहाँ तक भागेगा। तो गाइज जैसे मैं यहाँ पे दोबारा से घूम रहा था एंड यहाँ पे गाइज मेरे ऊपर दो रैप्टर के दो रैप्टर्स ने अटैक करा एंड एक रैप्टर तो गाइज हमने दो ही बो में एक रैप्टर ख़त्म। एंड वो किस तरीके से ख़त्म हुआ गाइज यहाँ पे देखो, अनकॉन्शियस हो गया था गाइज, पर मैंने दूसरा एरोज भी गाइज एड्रेनल सीक्रेट इतना ज़्यादा हुआ था कि मैंने टाइम देखा नहीं। एंड दूसरे रैप्टर में भी गाइज मैंने दबा दब दबा दब एरोज फायर करने लगा। एक रैप्टर तो गाइज यहाँ पे मर चुका था एंड जो कि गाइज 45 लेवल का रैप्टर था वो यहाँ पे अनकॉन्शियस हो गया था। तो मैंने डिसाइड करा यार 45 लेवल का है तो इसको हम ईजिली यार टेम कर लेते हैं, थोड़ा सा काम वगैरह करेगा, मीट वगैरह फार्म करेगा, बाकी कुछ नहीं। वैसे अभी जो है ना गाइज हम इसे टेम्पररी टेम कर रहे हैं, परमानेंट टेम इसे अभी नहीं कर रहे हैं। तो परमानेंट गाइज अभी हम आने वाले टाइम पे करेंगे। वैसे गाइज अभी जो है ना ये 35 लेवल का अराउंड 45 तक तो गाइज मेरे को यहाँ पे ईजिली मिल जाएगा। तो चलो गाइज जब तक ये टेम होता है ना मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लोर वगैरह और कर लेता हूँ, एक पैटर्न हम चेकआउट कर लेते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे मैं थोड़ा सा एक्सप्लोर वगैरह कर रहा था एंड पैटर्नोडोन ढूंढ रहा था। एंड गाइज़ यहाँ पे देखो रैप्टर के झुंड ने गाइज़ बहुत ही ज़्यादा गंदा अटैक करा। एंड यहाँ पे गाइज़ जो है ना 3 से 4 रैप्टर ने मेरे ऊपर अटैक करा। एंड uh, मैं गाइज़ बहुत ही ज़्यादा बुरी तरीके से यहाँ पे बचा था। अराउंड गाइज़ मेरे हेल्थ जो था ना वो काफ़ी ज़्यादा कम था। एंड इसको गाइज़ मैं मारने का ट्राई करा, एक एरोज हमने हिट कर लिए थे, दो एरोज गाइज़ मैंने यहाँ पे हिट करे। एंड इसका हेल्थ देखो गाइज़ 352 था। पर गाइज इसने जो है ना मेरे को अपने दूसरे अटैक में दबोच लिया था। वैसे गाइज मैंने काफ़ी ज़्यादा ट्राई करा एंड फाइनली गाइज यहाँ पे बच चुका हूँ। एंड इसके साथ साथ गाइज मैं हमारे ऊपर जो है ना 2-3 रैप्टर्स ने और ने अटैक कर लिया था। तो गाइज यहाँ पे मैंने इससे काफ़ी ज़्यादा बचने का ट्राई करा। एंड एक जो रैप्टर था ना गाइज उसको मैंने ऑलरेडी यार अनकॉन्शियस कर लिया था, जो कि अराउंड काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का था, 45 लेवल का अनकॉन्शियस हो चुका था। एंड जो दूसरा था ना गाइज वो भी अराउंड 45 लेवल का था, तो उसका भी ट्रोपोज लेवल जो था ना गाइज वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो गया था। एंड एक एरोज और पड़ता तो गाइज वो अनकॉन्शियस हो जाता। पर उसने गाइज डिसाइड करा कि यहाँ पे सब भागना ही बेटर रहेगा, अगर भागूंगा नहीं तो ये मेरे को भी अनकॉन्शियस कर देगा। वैसे गाइज जो मेरा हेल्थ है ना यहाँ पे अराउंड काफ़ी ज़्यादा गंदा हो चुका है। तो मैं ऐसे करता हूँ गाइज फटाफट से अपने बैस में चलता हूँ एंड जितना भी मेरे पास रॉ मीट वगैरह है उसे कुक करके मीट वगैरह खाऊंगा एंड अपना हेल्थ जो है ना गाइज उसे रीजनरेट करता हूँ। एंड फिर गाइज यहाँ पे हम आने का ट्राई करेंगे। वैसे रात भी काफ़ी ज़्यादा हो चुका है तो मैं ऐसे करता हूँ ना गाइज यहाँ पे सो जाता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पे पूरी रात काटने के बाद अराउंड मेरा हेल्थ जो है वो काफ़ी जल्दी जल्दी रिकवर होने लगा था। एंड uh, मेरे पास गाइज़ को यहाँ पे कुछ रॉ कुक्ड मीट था, तो मैंने डिसाइड करा यार इस कुक्ड मीट को भी जो है ना हम खा लेते हैं। एंड अभी गाइज़ मेरे को वो ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे जो हमारा रैप्टर था ना, जिसको हमने टेम करने के लिए लगा रखा था, अराउंड चार घंटे हो चुके हैं गाइज़, मेरा नींद भी कंप्लीट हो गया है। तो गाइज़ कहीं इसका अनकॉन्शियस लेवल जो है ना वो कम ना हो गया हो, तो अभी जो है ना मेरे को गाइज़ यहाँ पे उस रैप्टर को ढूंढना पड़ेगा जिसको हम टेम कर रहे थे। वो तो गाइज़ यहाँ पे दिखा नहीं, पर यहाँ पे मेरे को कुछ कॉम्पीज वगैरह दिखे, तो इन कॉम्पीज को यार हम फटाफट से किल करते हैं। तो फाइनली गाइज़ यहाँ पे जो मैंने इन कॉम्पीज को जो है ना किल कर लिया है, और रैप्टर देखना पड़ेगा यार अपना रैप्टर कहाँ गया। सो फाइनली गाइज यहाँ पे मेरे को वो रैप्टर तो मिल चुका है एंड इसका अनकॉन्शियस लेवल देख सकते हो गाइज काफ़ी ज़्यादा कम लेवल में हो गया है। तो जितना भी गाइज मेरे पास यहाँ पे बायोटॉक्सिक है, मैं सारा का सारा बायोटॉक्सिक गाइज इस रैप्टर को खिला दूंगा, जिस कारण से गाइज इसका जो ट्रॉपस लेवल है ना वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाए। एंड गाइज यहाँ पे हमारे पास रॉ मीट तो है नहीं, पर मैंने यहाँ पे गाइज कुछ कॉम्पीज वगैरह को मारा था, आई थिंक मेरे को उससे काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में रॉ मीट रॉ मीट मिल जाएगा। एंड इतना रॉ मीट में तो गाइज मेरे को लगता है ये टेम भी हो सकता है। एंड यहाँ पे गाइज एक और कॉम्पिस आया, तो चलो इसको मारते हैं। पर गाइज यहाँ पे जो है ना इस वाले कॉम्पिस ने मेरे साथ बहुत ही ज़्यादा बड़ा स्कैम कर दिया है। गाइज यहाँ पे मेरे को ओनली ग्यारह हाइट दिया, ज़ीरो मीट। तो एक गाइज मेरे पास बेटर ऑप्शन है, मेरे को लगता है गाइज जो हमने यहाँ पे एक रैप्टर को अनकॉन्शियस करा था ना, अराउंड 45 लेवल का था, तो उसे गाइज हम टोटली किल कर लेते हैं। एंड इसका जो मीट है ना गाइज वो अपने वाले रैप्टर को कराएंगे एंड फटाफट से इसको टेम वगैरह करते हैं। और आज का वीडियो गाइज फिर इसके बाद ही एंड कर लेंगे हम। ओके ये रहा एंड इसकी इन्वेंट्री में डालता हूँ। क्या लगता है गाइज हो जाएगा? तो ऐसा करते हैं गाइज यहाँ पे मैं थोड़ा सा ए एफ के बैठता हूँ। तो फाइनली गाइज अराउंड पाँच दस मिनट बाद एफ ए एफ के रहने के बाद एंड इसका जो टेमिंग लेवल देख सकते हो ना गाइज ऑलमोस्ट 92% टेम हो चुका है। दो बाइट में गाइज इजीली ये टेम हो जाएगा। बस गाइज अराउंड होने वाला है यार, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, हो जाएगा गाइज, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ओके गाइज ऑलमोस्ट जो है ना यहाँ पे 92 आई थिंक 93% हो चुका है। मुझे तो लगता है गाइज याली बाइट में हो जाएगा, फिर भी गाइज देखते हैं होता है या नहीं होता, वो तो गाइज अभी मेरे को भी पता नहीं है टेम होगा या नहीं होगा। वैसे लगता तो है गाइज यहाँ पे टेम हो जाएगा। ओ ओ गाइज यहाँ पे थोड़ा सा बच चुका है, अराउंड 99.8% टेम हो गया है। बस गाइज यार 0.2% के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा वेट करा रहे हैं यार मेरे को। तो देखते हैं गाइज ये कब तक टेम होता है।
बस यार खा ले जल्दी से एंड जल्द से जल्द टीम हो जाए। एंड हमारे गाइज फैमिली में एक रैप्टर जुड़ने वाला है, तो इस रैप्टर को गाइज लेके चले। मेरे को तो लगता है गाइज इस रैप्टर को मैं लेके जाने वाला हूँ एक केव में एंड अपने साथ साथ वो भी लेके चलेंगे एंड देखते हैं गाइज वहाँ पे क्या सीन होता है। ओके गाइज अपन का जो रैप्टर है ना वो टीम ऑलमोस्ट होने वाला है। सो फाइनली गाइज यहाँ पे हमारा जो रैप्टर था वो यार टेम हो गया है। तो चलो गाइज इसको हम फटाफट से लेके चलते हैं अपने बेस में एंड इसका जो सैडल है ना गाइज वो हम नेक्स्ट डे बनाने वाले हैं एंड नेक्स्ट डे गाइज इसको लेके जाने वाले हैं हम केव करने के लिए। तो गाइज नेक्स्ट वीडियो जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा गजब को होगा। तो चलिए गाइज यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye and have a nice day. So bye bye guys, I hope you enjoy our video. तो मिलते हैं गाइज आपसे हम एक नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।